गुड मॉर्निंग डियर स्टुडेंट्स तुदिए आपके जो 12 का है थोड़ा सा लैग ज्यादा हो गया 11 का तो मैं रेगुलर वीडियो बनाई पा रहा था क्यूंकि अब कॉलेजिज और सब स्टार्ट हो रहे हैं तुशन और सारा कुछ अब जेनरली ओनलाइन ही करना पड तो पिएंडल एप्रोपिशन के जो आइटम्स थे जित्ते भी इसके बारे में हमने डिस्कॉस किया था पहले तो उसी को अपना आगे कंटिन्यू कर रहे हैं तो उसके अंदर एक बड़ा आइटम जिसे ज़्यादा तर आइटम जो भी होते हैं पिएंडल एप्रोपिशन क और करके रखना है तो डाइटमिस कि सारी की सारी चीज़ें मोस्टली आपको बिजनस के अंदर एप्रोपिशन के अंदर डिस्टिविशन वाली होती है इंकम के इसाप से कुछ नहीं लेकिन यहाँ पर एक बड़ा आइटम जो है मात्र एक आइटम आइटम आउनली सिंगल आइटम जो की Penal Approvation की Income के अंदर आता है और वो है आपका Interest on Drawing तो Interest on Drawing जो होता है उसका Meaning आपको पता होगा Maybe 11th में आपने पढ़ा है कि अगर Partner विड्रोव करता है Business में तो विड्रोव करने पर उसको वापस जो है Firm को Interest देना पढ़ता है तो जिस तरह से Partner जो Firm में पैसा लगाता है और Firm उसको पैसा देती है Interest के रूप में वो Interest on Capital कैलाता है और वो Firm के लिए जो है वो एक तरह का Expenses होता है या जिसको Appropriation आइटम समाना जाता है और ऐसे कैसे अगर जो Partner विड्रोव करता है तो उसको Firm को वापस Interest देना पड़ता है तो वो आपका Interest on Drawings कैलाता है तो Interest on Drawing एक Income का जो है वो आइटम होता है इसलिए पेंटल Appropriation के Format में आपको लिखवाया था कि ये Credit Side के अंदर इसको लिखा जाता है दूसरी बात ये Interest की Calculation जैसे आपने Capital की Calculation देखी थी Interest on Capital की तो उसको दो पीरिड लग गए थे दो या तीन पीरिड लग बग तो उन दो तीन वीडियो में जाकर मैंने Interest on Capital के बारे में जत्ती भी चीज़े थी वो क्लियर की तो काफी सारी चीज़ें उसमें ध्यान रखनी पड़ी थी हमको टाइम के इसाप से Capital लगाना, निकालना, Profit की Situation क्या है, Agreement क्या था तो मतलब बहुत सारे आइटम्स को लेकर जब हमने उसको पढ़ा तब जाकर उसकी सारी चीज़े हम क्लियर कर पाए तो वैसे-वैसे Interest on Drawing भी थोड़ा Calculation मानता है इतना भी नहीं जतना उसके अंदर था तो Basically Interest on Drawing को Distribute करने के लिए दो भाग होते हैं कि Partner किस तरीके से विड्राव कर रहा है That means कि Irregular Basis पर और Regular Basis पर Irregular और Regular Basis Plus उसमें Amount सेम रखता है या Change करता है तो अगर Flactuation होता है चाहे बली वो टाइम में हो चाहे Amount में हो चाहे दोनों में हो तो वो Irregular Basis माना जाता है जो मैंने यह आप लिखा है Irregular Drawings First Part और Second जो मैं इसके बाद लिखूंगा वो होता है Regular Basis जिसके अंदर Fix होता है पार्टनर जो है विड्रॉ करेगा वो एक Certain Amount ही विड्रॉ करेगा और Plus Certain Amount के साथ उसका जो Time होगा वो भी जो Duration होगा वो भी आपका क्या रहेगा Certain ही रहेगा Just like की Partner कहता है उसको गर कर्च निकालने के लिए हर महीने की पहली तारिक को पांच हजार उपे निकालने पड़ेंगे या End of the Month वो निकालना चाहता है या Mid of the Month निकालना चाहता है पर उस Condition में ना तो Amount में Changes होंगे Amount भी आपके Always क्या रहेगी Similar और Plus उसका जो Time Interval होगा वो भी आपका क्या रहेगा Always Similar ही रहेगा तो ये इसके अंदर जो है वो Difference होता है अब Irregular के अंदर चाहे जैसे मैंने भी बताया फिर बता देता हूँ कि Withdraw Same or Different Amount At Irregular Interval माला आप जो withdraw करते हो वो Amount चाहे Same भी हो सकती है चाहे Amount भी आपके अलग-अलग हो सकती है और Time Interval जो होता है अब वो उसका क्या होता है Unequal तो that means कि Amount या Time Interval या दोनों आपके Unequal होंगे तो फिर ये वाला Method आप इसमें यूज करते हो और इसकी Calculation के लिए अपन दो Method यूज करते हैं Two Method can be used तो पहला तो है Simple Method Simple Method का मीनिंग यह होता है कि अगर Partner जो withdraw करेगा उसकी हर एक Drawing के उपर हर एक Drawing के उपर हर एक Drawing का आप अलग से Interest on Drawing calculate करोगे इसलिए Practically यह इतना ज्यादा Hasutable नहीं माना जाता है ना यह useful माना जाता है क्योंकि बहुत सारे Partner होते हैं और बहुत सारे अलग-अलग Amounts को withdraw करते हैं different time पर तो हर एक अलग-अलग Amount का Interest निकाल कर फिर उन सब को Add करना तो इसकी Calculation ज्यादा lengthy हो जाती है इसलिए Practically यह Questions के अंदर कोई इसको Use करना पसंद नहीं करता तो इसके अंदर इस तरह से रहेगा कि जो अगर Interest on Drawing निकालना है तो आपने जितना Amounts Draw किया Amount of Drawing जो आपकी Rate of Interest रहेगी क्योंकि Interest on Drawing आपको पता है कि तब ही दिया जाता है जबकि Partners के बीच Agreement हो तो तो उनके बीच जो Agreement है वो Agreement में कितना परसंट जो है वो देना चाहते हैं क्या है तो वो Agreement के हिसाब से यह रेट लेंगे और Time upon 100 Time का मतलब होगा कि कितने Time तक उसमेरा Amount जो है जो है वो यूज करी है उतने Amount के हिसाब से उसको जो है वो Interest देना पड़ेगा Time को मैंने अलग से आपकी बुक में इस तरह से अलग से डिस्क्राइब नहीं है तो मैंने आलिक भी दिया Time का मतलब होता है Difference between date of drawings to end of the financial year जैसे मालीज एगर आप एक जुलाई को अगर withdraw करते हो और आपका financial year जो है मार्च में खतम होता है तो जुलाई 1st से लेकर 31st मार्च कितना टाइम वहा 9 months तो आपको interest जो है वो कितना देना पड़ेगा 9 months मालीज आप एक January को withdraw करते हो और साल आपका December में complete होता है तो 1st January से 31st December sorry 31st March 3 months का interest आपको इसमें देना पड़ेगा तो that means कि जब drawing करते हो तब से लेकर जब आपका year end होता है तब तक का आपको जो है वो interest में calculate करना पड़ेगा अब दूसरा जो practically basically जो mean method आप काम में लेते हो in place of simple method आपका होता है product method product का मतलब होता है आपने जैसे word तो सुना ये product का मतलब होता है multiple करके किसी भी चीज का multiplication करके जो amount आता है उसको बोलता है product तो इसके अंदर इस method के अंदर हमारा जो भी amount of drawing होता है उसको हम multiple करते है month या days मतलब ये जो time अपने उपर बात करी है उससे और उससे हमको जो है वो product मिलता है और वो use किया जाता है interest on calculation interest on drawing की calculation करने के लिए और इसका formula क्या होता है कि आपका जो product आएगा आप उसका total कर दो total of product भी कह सकते है या फिर अपन इसको sum of product भी कह सकते है तो इसके अंदर formula के अंदर आप लिख देंगे total of product जो जोड आ रही है into rate upon 100 और 1 by 12 और 1 by 365 ये अलग सा logical चीज सायद में भी आप पहली बार यूज़ करेंगे कि जैसे अगर 6 month के लिए drawing करी तो आपने जो product निकाला था 1000 माली जाए amount है तो 1000 को आपने 6 से पहले से multiply कर दिया तो 1000 into 6 कितना हो गया 6000 तो जब आपने already month से multiply कर दिया था तो बिना product में तो अपन क्या करते हैं जैसे माली 1,000 निकाला 10% rate है और 6 month का है तो अपन 1000 into 10 upon 100 into 6 upon 12 करते लेकिन क्योंकि product निकालते समय आपने पहले से ही month से multiply कर दिया है के विज़ डिविजन 12 का बाकी है इसलिए अपन यहाँ पर multiply नहीं करके केवल 12 से इसको क्या करते हैं divide करते हैं और अगर month की जगा days days कब use करते है question के अंदर बहुत rare chance होता है और बहुत थोड़ा calculation भी थोड़ा जादा हो जाता है इसलिए mostly अपन जो है उसको avoid करते हैं कि अपन इसके अंदर days count करें लेकिन कई बार ऐसा होता है कि 5 तारीक को 5, 7, 15, 20 इस तरह से कुछ dates आ जाती है तो exact अगर month के बीच में हो जैसे 15, 14, 16 हो तो भी चला जा सकता है का half month कर लो थोड़ा बहुत fraction of amount का फरक पड़ता है otherwise half month लिया जा सकता है लेकिन 10 date आ जाए 20 आ जाए 25 आ जाए तो फिर आपको सारा time जो calculate करना पड़ेगा amount of drawing से लेकर year ending तक वो सारा days में करना पड़ेगा और product भी days में निकलेगा और जब interest निकालोगे तो days से multiply तो आप कर चुके हो तो खाली 365 से फिर उसको आपको क्या करना पड़ेगा दिवाइड करना पड़ेगा तो ये irregular basis पर जब आप draw गड़ते हो तब ये वाला method आपका काम में आता है अब मैं इसका एक example आपको करके बताता हूँ तो फिर वो भी अपन इसमें solve करते हैं एक बार आप इसको देख लीजे ये बोड़ पर अगर नोड़ करना होग उस तो वह भी तो देखिए इसमें मैंने एक example लिखा है तो इस example एक इस example की थुरू आप जो है अच्छी से अपनी calculation को समझ सकते हैं आराम से जब अगर अलग अलग टाइम पर अगर कोई partner withdraw करेगा तो उसका interest की सकते calculate होगा वह आप अराम से अच्छे से सीख सकते हैं तो illustration मैंने लिया है कि एक जनवरी को किसी partner ने जो है एक हजार उपे निकाले हैं फिर एक अपनील को तीन हजार 30 जून को 2000 withdraw करें 1st October को 1000 and 31st December को जो है वो 5000 withdraw करें ये different different amount उनोंने different time interval के साथ withdraw करा फिर उसके बाद interest जो है आपको calculate करना at the rate of 10% per annum और आपको अच्छे से पता है और ना तो ध्यान रखिएगा कि per annum का मतलब ये होता है कि interest time के इसाब से लगेगा that means कि अगर per annum word ना लिखा होता तो आप इन सब को जोड़ कर सीधा उसके 10% निकाल सकते थे क्योंकि जब per annum नहीं लिखा है तो मतलब आपको interest 10% देना है तो हर आल में 10% ही देना है आपको उसमें और अलग-अलग मन्त के इसाब से कोई calculation करने की जरूत नहीं पड़ेगी अब देखिए कि अगर इसमें इयर जो एंडिंग हो रहा है 31st December को और calculate interest करना है तो अगर इसके अंदर अपन simple method यूज करें तो वो किस तरीके से काफी सारी calculation जो है इसको लेकर आएगा तो देखते हैं देखिए अगर अपन यहाँ पर simple method यूज करते हैं तो simple method में एक दो amount लिखकर ही मैं आपको बता दूँगा इसका answer सारी calculation चाहिए आप नहीं करें तो भी चलेगा जैसे कि 1st January की withdraw की अपन interest की बात करते हैं तो interest on drawing आपको निकालना है तो क्या formula था उसका amount of drawing तो 1st January को आपकी amount of drawing जो थी वो किती थी 1000 rate of interest rate of interest है आपकी 10% और अगर time की बात करें तो आपने कब withdraw करा amount एक January को और आपका year जो end हो रहा है कब हो रहा है 31st December को तो 1st January से लेकर 31st December तो किते मन्त होगे 12 मन्त तो अब 12 मन्त में चाहे 12 upon 12 लिखो तो भी ठीक है और वैसे लिखने का कोई logic नहीं होता तो आप डारेक्ट जो है उसका 10% निकाल सकते हैं क्योंकि पूरे साल के लिए अगर आपको percent निकालना है तो 1000 का 10% मतलब आपको जो interest होगा वो हो जाएगा कितना इसका 100 rupees तो 100 rupees का आपका जो है इसका interest बन जाएगा एक और बता देता हूं जैसे की first April वाला तो first April के अंदर interest on drawing आपको निकालना हो तो कैसे calculate करेंगे amount of drawing कितनी है first April की 3000 rate हमारी किती है 10% और time interval कितना होगा first April से लेकर year ending तब first April से year ending तब कितने मन्त होगा है April मही जून जुलाई अगा 3000 का इसके अंदर 10% हो जाएगा 300 और 300 का आपको करना है इसके अंदर 9 by 12 तो यह हो जाएगा आपका 225 रुपीज तो यह इसका interest on drawing आपका निकलेगा तो ऐसे अगर आप different different amount calculate करते हो तो different different amount की calculation में आपको यह ध्यान रखना है कि इस तरीके से आपको simple method use करना है लेकिन यह देखिए कितना lengthy हो रहा है यह एक partner है उसने 5-7 withdraw करें तो उसकी अलग से calculation करो 10 partner है तो सबकी अलग-अलग calculation करो तो काफी लंबा है इसका procedure हो जाता है तो इसलिए अब simple की जगा product method कैसे use करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ तो देखिए अब इसमें product method तो product method के अंदर एक table बनेगी आपके और उसी way में मैंने यह format थोड़ा पहले से arrange कर रखा है तो product method में total आपके चार columns बनेंगे date of drawing, amount of drawing, time lag, समय अंतर और product तो देखिए पहले से लिखा हुआ था यह हो गया यह लिखा हुआ होगा question का part होगा मतलब आपको calculation करने की ज़रूत नहीं time lag time lag का मतलब क्या होता है मैं यह उपर लिख देता हूँ आपको एक बार वापस समझाने के लिए time lag का मतलब होता है date of drawings से लेकर to end of the year end of the year मतलब की जिस दिन आपने drawing की है वहाँ से लेकर साल जो खतम होता है year जो end होता है तब तक का time period आपको इसमें क्या करना है लिखना है तो अगर आप जैसे माली जी की पहली drawing आपने कप करी है फर्स जन्वरी को तो फर्स जन्वरी को गर आपने drawing की है तो फर्स जन्वरी से लेकर 31 December आपका year end होता है तो आपके months जो है वो किते हो जाएंगे 12 यह अपने पहले ही count की यह थे 9 June से लेकर 30 June से जुलाई से लेकर December हो जाते है 6 October November December 3 और यह थोड़ा tricky है 31 December वाला काफ्य जल्वी बाजी में इसको 31 December वाले को क्या गड़ते है वन मंत लिख देता है लेकिन 31 December से 31 December टाइम क्या होता है जीरो हो जाता है निल हो जाता है और निल को अगर अपन किसी भी संख्या से multiply करते है तो उसका जो product होता है उसकी जो value आती है वो भी आपके क्या 3,000 और यह 0 अब इनको अपन एड़ कर देते हैं तो 12,000 प्लस 27 प्लस 12 और प्लस 3000 तो इसका product का total हो रहा आपका जो आपकी काम आएगा आगे formula में हो रहा 54,000 अब अपन इसका formula लगाते हैं तो formula क्या था इसका interest on drawings का इसका formula था sum of product, total of product, product की जोड़ किती है 54,000 into rate जो की है 10 upon 100 और into 1 by 12 क्योंकि आपने यहाँ पी जो काम लिया है question में वो months लिये हैं अगर months लेते हैं तो 1 by 12 करेंगे और अगर आप इसमें days काम में लेते हो तो फिर वहाँ पर आपको जो है 1 by 365 करना है तो 54,000 का 10% और only for 1 month 50 rupees आपका इसमें drawings जो है वो बना अब देखे किसी कुशिन को जब अपन वैसे कर रहे थे simple method में तो उसमें क्या हो रहा था कि बार बार आपको उसकी calculation करनी पढ़ रही थी जो आपके लिए ज्यादा लेंदी पढ़ रहा था लेकिन अगर आप डारेक्ट इस तरह से product method तो वो मैं आपको अभी next video में बताता हूँ तैंक यू